नमस्ते एंड विल्कम फ्रेंड्स रेखा इस क्रिटिविटी आइडियाई आज मैं आप लोगों के शाथ एक नई रेशिपी शेयर कर रही हूँ बहुत ही इजी और डिलीस्यस रेशिपी है सिर्फी स्पेसिपी में मैं चिकन बॉंस का ही इस्तमाल की है 300 ग्राम चिकन बॉंस हैं सॉल्ट काश्मेरी रेट चिली पाउडर और लेमन जूस से मैं मारिनेट करके आधा घंटा के लिए ढग कर रख दूंजी कोरियंडर सीट्स और क्यूमिन सीट्स को ड्राइ रोस्ट करें सुबन भाने पर गैस को बंद कर दें अब इसी तेल में आप जीरा बरावाला हिलाइची डाल चीनी और क्लोप्स को डाल दें अब डालें क्रस्प के वह गार्ली क्लाइस अनियन और थोड़ा सा नमस डाल कर साथे करें गैस फ्रेम को लो कर दी पूरी रेसिपी में लो फ्रेम पर कुक होगा चॉप ग्रीम चीली और मैरिनिक किया हुआ चिकन को पैन में डाल दें कुछ देल तक चलाते रहें अबसे जिए जिए सुका मसाला दोगा साष्मी एक्षिली पाओडर, एक्षिली पाओडर, तर्मरी पाओडर, घर्मसाला रोस्त किया हुए जो को यंदे राग प्यूम था वो गार्लिक पेस्ट, दिंजर पेस्ट तभी मसाले को अच्छी कोड़े मिलाएं बिल्कु लो फ्यूम पर अच्छी कड़े मिलाने के बाद कबर कर दें कबर करके कम से कंद 10 मिनित के लिए कुट करें इस रेसिपी में मैं पानी का इस्तमाल नहीं करेंगी यह जो लो फ्लेम में ने को खुरा है ना चिकन से पानी निकल रहा है फिर मैं टॉमाटो डालूंगी तो इसका भी पानी आएगा टॉमाटो डालने के बाद धग दग कर दोतिंग में अटकर पकाए प्रेंड्स मेरा वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आये तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट जरूर करें अच्छा लगे तो भी नहीं लगे तो भी आप लोग के कमेंट आने से मुझे फिर नया कुछ वीडियो करने का बहुत उच्छा मिलता है इस रेसिपी का खासियत यह हैं फ्रेंड्स कि बहुत हिं जल्दी कूप हो जाता है और आप जो किसी भी रेसिपिक साथ राएस हो, पुलाओ हो, चपाती हो, पराथा हो तंदूरी हो, जो भी हो सबी के साथ चल जाता है बहुत अच्छी तरह से बच्चे लोग तो बहुत पसंद करते हैं आप लोग फ्रेंट जरूर ट्राई करें और मुझे बताएं कैसा लगा ये रेसिप आप लोग को चैनल पर मैं बिल्कुल ही नहीं हूं मुझे ज्यादा कुछ तो आता नहीं है जो नया मैं करती हूं सोचती हूं चलो आप लोग मुझे सर्थ में शेयर करें आप लोग जरूर मुझे कमेंट करके बताना फ्रेंस और सब्सक्राइब करें प्लीज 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 मैं बॉइल एक के साथ सर्थ कर रही है मेरे बच्चे लोग बॉइल डी गूर पसंद करते हैं इसलिए मैं डाल रही है अगर आपके बच्चे भी पसंद करें तो जरूर डाले Thank you friends and bye bye Thank you